तो नमस्कार किसान भाइयों, यदि आप token tuhar hath app के द्वारा जो है अपने धान के लिए टोकन काटना चाहते हैं तो इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं ए टू जेड। वीडियो को देखते रहिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस वीडियो में सभी प्रकार की जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो को शेयर कर देना। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर ये प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो है प्ले स्टोर में सर्च करना है token tuhar hath, ये वाला एप्लीकेशन आपको सर्च करना है लिख कर। जैसे आप जो है token tuhar hath सर्च करेंगे, ये वाला एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल इस प्रकार से कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आने वाला है। यहाँ पर रजिस्टर आप दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको रजिस्टर करना है, नहीं किए हैं तो, या फिर आपका पहले से रजिस्टर है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उससे पहले आपको नीचे आना है और कुछ दिशा निर्देश है उसको जान लेना है कि आपको क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आप इस ऐप के माध्यम से जो है कोई तीन टोकन काट सकते हैं, जिसमें से यदि आपका कोई एक टोकन रद्द हो जाता है तो भी वो गिनती में गिना जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए दूसरा नंबर में गया दिया गया है, यदि आपको चौदह कुंटल धान बेचना है तो आप चौदह कुंटल से ज़्यादा नहीं बेच सकते, या फिर उसका बराबर कहीं बेच सकते हैं, या फिर उससे कम बेच सकते हैं। तीसरा नंबर में कहा गया है जब भी आप धान बेचने के लिए कुंटल ऐड करेंगे, जोड़ेंगे, तो वहाँ पर जीरो पॉइंट फोर यानी कि चालीस किलो के हिसाब से करेंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर टोकन में बताया गया है रविवार और शुक्रवार से साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का आपको समय है टोकन काटने के लिए, आप इसी समय में काट पाएंगे। पांचवा नंबर में यहाँ पर कहा गया है टोकन में तोल हेतु आज का दिनांक, यानी कि आज ही आपको टोकन कटाकर आज ही तोलना है, ऐसा करके आप जो है उसमें नहीं कर सकते। ठीक है, छठवां नंबर में यहाँ पर कहा गया है आप जो है टोकन है तो रविवार, शनिवार या फिर कोई शासकीय छुट्टी होता है उस दिन का दिनांक नहीं चूज़ कर सकते, सेलेक्ट नहीं कर सकते। यदि आपका बैंक खाता सत्यापित नहीं हुआ है तब भी आप जो है टोकन नहीं काट पाएंगे, आपको अनुमति नहीं दी जाएगी। आठवां नंबर में देखते हैं तो यहाँ पर यदि आप जो है खाता, यहाँ पर बोला गया है ऋणी किसान, जो भी किसान जिनका ऋण होता है, ऋण सत्यापित नहीं है, उनको भी यहाँ पर टोकन काटने की अनुमति नहीं है। उसके बाद नौवां नंबर में देखते हैं एक ही दिनांक में आप जो है दो टोकन नहीं काट पाएंगे, यानी कि आप दो टोकन एक दिन में नहीं काट पाएंगे। उसके बाद दसवां में बोला गया है कि आपका यदि पहले से टोकन कटा है, जब तक वो टोकन क्लियर नहीं हो जाता तब तक आपको अगले टोकन काटने की अनुमति नहीं होगी। ठीक है, उसके बाद टोकन में जारी है तो शेष धान की मात्रा, यानी कि आपको चौदह कुंटल बेचना है और आपने जो है तेरह कुंटल बेच दिया है तो आप केवल अब एक ही कुंटल बेच पाएंगे आप, और जो है उससे ज़्यादा नहीं बेच पाएंगे। उसके बाद जब भी आप टोकन काटेंगे तो आपको आगामी सात दिन जो भी खाली रहेगा वो दिनांक आपको दिखाई देगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, टोकन काटने के लिए आपको गूगल में जाना है, सीजी जन भागीदारी, ये आपको सर्च कर देना है। यहाँ पर आपको जाना है सीजी जन भागीदारी में। उसके बाद यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार तेईस की धान खरीदी ये वाला है, उस पर आपको जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा किसान की जानकारी, ठीक है, ये किसान की जानकारी वाला है, इसमें आपको जाना है।
जाने के बाद इस प्रकार से इंटर हो जाएंगे यहाँ पर एक अगले पेज में। यहाँ पर आप देखेंगे आपका ज़िला दिखाई देगा, जो भी ज़िले से आप बिलोंग करते हैं उस ज़िला को, जैसे कि हमारा यहाँ पर रायपुर ज़िला है तो रायपुर ज़िला में हमें जाना है, तो रायपुर ज़िला पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, यानी कि टिक जो है क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए रायपुर ज़िला में जितना भी धान मंडी है, सोसाइटी है, वो आपको यहाँ पर उसका नाम दिखाई देगा। तो जो भी आपका धान मंडी या सोसाइटी जो भी होता है उसको आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो हमारा जो भी है हम यहाँ पर अपना हिसाब से क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से एक नया पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको किसान का डिटेल दिखाई देगा। मैं ये पेज क्यों बता रहा हूँ आपको अभी कुछ देर में पता चल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एक कोड होता है किसान कोड, यहाँ पर किसान क्रमांक, इसी के माध्यम से आप जो है मोबाइल में ऑनलाइन टोकन काट पाएंगे। तो ये किसान क्रमांक जो लिखा है, जैसा जैसा लिखा है अंग्रेजी में, हिंदी में, जो भी, उसको हूबहू आपको जो है वहाँ पर ऐप में डालना होता है। तो इस वजह से इस किसान का जो है जिनका भी काटना है उनका किसान नंबर और नाम वगैरह रख लेना है। उसके बाद ऐप को खोल के यहाँ पर रजिस्टर करे पर क्लिक करना है। जैसे रजिस्टर करे पर क्लिक करेंगे यहाँ पर किसान कोड दर्ज करे करके आपको पूछा जाएगा। तो जो किसान क्रमांक बताया हूँ उसको यहाँ पर आपको हूबहू दर्ज कर देना है। उसके बाद जानकारी देखे पर यहाँ पर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप जो है यहाँ पर किसान कोड जो है दर्ज करते हैं, दर्ज करने के बाद जानकारी देखे पर आपने क्लिक किया। जानकारी देखे पर आपने जैसे ही क्लिक किया तो नीचे में जो है किसान का पूरा विवरण आपको शो होने लगेगा, जिसमें किसान का नाम जो है, उनका एड्रेस वगैरह जो है आपको पूरा दिखाई देगा, साथ ही उनका मोबाइल नंबर भी आपको दिखाई देगा। ठीक है, तो मोबाइल नंबर यहाँ पर <clears throat> आपको जैसा है मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर लिखा है तो मोबाइल नंबर, ये जो मोबाइल नंबर लिखा है जस्ट उसके सामने में जो है आपका मोबाइल नंबर शो होने लगेगा। हो सकता है आपका मोबाइल नंबर खो गया हो, गुम गया हो, तो पेन का जो आइकन बना है उस पेन के आइकन पर क्लिक करके आप जो है अपना मोबाइल नंबर नया वाला जो आपके पास है वर्तमान में उसको यहाँ पर डाल सकते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के एंटर करेंगे तो यहाँ पर ओटीपी प्राप्त करने का एक ऑप्शन नीचे में देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज आएगा, उसमें ओटीपी लिखा होगा नंबर, उसको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर जो भी ओटीपी आएगा उसको डाल देना है। तो ओटीपी के जस्ट नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये जो ओटीपी लिखा है यहाँ पर आपको ओटीपी डालना है जो कि मैसेज में आने वाला है। उसके नीचे में पिन दर्ज करें, तो यहाँ अपने हिसाब से कोई पिन यानी कि पासवर्ड जो है आपको बना लेना है। तो यहाँ पर ओटीपी प्राप्त करें यानी प्रविष्ट करें कि नीचे में पिन दर्ज करें। इसमें आपको कोई भी अपना पासवर्ड, जैसे सपोज यहाँ पर मैं उदाहरण के लिए किसी का पासवर्ड एक दो तीन चार, तो इस प्रकार से आपको कोई पासवर्ड एंटर कर लेना है ताकि इसको डालकर आप दोबारा यहाँ पर फिर से लॉगिन हो पाएँ। सेम जो पासवर्ड आपने ऊपर में डाला है पिन दर्ज करे में, उसी प्रकार से दोबारा पिन दर्ज करे में उसी पासवर्ड को फिर से डाल देना है। फिर से डालने के बाद यहाँ पर रजिस्टर करे पर आपको क्लिक करना है। जैसे रजिस्टर करे पर क्लिक करेंगे आपका जो है आईडी पासवर्ड बन जाएगा, आपका किसान का अकाउंट यहाँ पर टोकन वाले में बन जाएगा। उसके बाद इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने में आएगा, जहाँ पर जो है आपका टोकन वगैरह जो भी मतलब करना है उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए नीचे में टोकन करना है तो इसी पर आपको क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले कुछ ऑप्शन और है, जैसे किसान का डिटेल जानना है तो आप देख सकते हैं, किसान का भूमि कुछ जानकारी देखना है वो देख सकते हैं, बैंक खाता संबंधित जानकारी देखना है, टोकन वगैरह काट लिया है तो उसका पावती डाउनलोड करना है वो देख सकते हैं, धान की खरीदी और दिशा निर्देश भी आप देख सकते हैं। तो दिशा निर्देश मैंने बता दिया है, बाकी इसका यूज़र मैनुअल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, डायरेक्ट क्लिक करके इसका यूज़र मैनुअल देख सकते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन में क्या क्या आता है, ठीक है। तो ये जो है आपको टोकन काटना है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है टोकन के लिए, यहाँ पर आवेदन करें पर जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे टोकन के लिए दिनांक चुने तो यहाँ पर देखिए टोटल आपको सात दिनांक दिखाई देगा। तो कोई सात दिन जो है आपको दिखाई देगा, जो खाली रहेगा वही सात दिन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल सात दिन लगभग दिया है। तो हमारे पास ये सात दिन का समय रहेगा जिसमें से हम कोई भी दिनांक चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ पर फर्स्ट दिनांक हमने उन्नीस को यहाँ पर बुधवार को चूज़ किया, उस दिन जो है इतना कुंटल धान जो है सोसाइटी में या मंडी में जो है बिकने वाला है, लेने वाले हैं, तोड़ने वाले हैं, ठीक है। तो उसी दिन यहाँ पर करना है तो आवेदन करें, साइड में दिया, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने में जो है एक नया इंटर जो फेस आने वाला है। तो आपका दिनांक रहेगा, दिनांक के साइड में आपका कितना कुंटल उस दिन बिकने वाला है सोसाइटी में वो रहेगा, कितना कुंटल खाली मतलब बेच सकते हैं वहाँ पर किसान लोग, वो रहेगा। आवेदन करेगा, आवेदन करे पर जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए पूरा आपका डिटेल रहेगा, जिस दिनांक पे आपका आवेदन है उसका रहेगा। उसके बाद कितना कुंटल उस दिन जो है बेच सकते हैं सभी किसान उस सोसाइटी या मंडी में, वो कुंटल यहाँ पर लिखा है। उसके बाद यहाँ देखिए कुल धान का रकबा, जितना भी आपका धान का रकबा होगा वो यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद उस रकबे में कितना धान, कितना रकबा का आप धान बेच सकते हैं वो रहेगा। उसके बाद यहाँ पर अभी तक आपने कितना धान बेचा है वो रहेगा, और आप जो कितना कुंटल अभी बेच सकते हैं वो यहाँ पर नीचे लिखा है। जैसे उदाहरण के लिए सोलह दशमलव छः एक कुंटल अभी ये किसान बेच सकता है धान, तो वो रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमें एंटर करना है जैसे चौदह कुंटल, तो चौदह दशमलव जीरो जीरो एंटर करेंगे, ठीक है। अब आप आने वाले समय में केवल दो ही क्विंटल बेच सकते हैं, क्योंकि चौदह तो आपने बेच दिया और सोलह क्विंटल है यानी साढ़े सोलह क्विंटल है, तो आप ढाई क्विंटल लगभग बेच सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं बेच पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और एंटर इसी प्रकार से करना है, वन जैसे एक चार दशमलव जीरो जीरो, इस प्रकार से आपको एंटर करना है। अब जैसे यहाँ पर हमने डाल दिया है कोई भी, यहाँ पर जैसे हमने दो दशमलव जीरो यानी कि अपने को अभी दो क्विंटल बेचना है फर्स्ट टोकन में, बाकी हमारे पास दो टोकन और बचे हैं ऑप्शन, तो उसको हम बाद में देखेंगे। तो यहाँ पर सुरक्षित करे पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप सुरक्षित करे पर क्लिक करेंगे, अपना जो है जो भी क्विंटल बेचना है उसको डालकर, तो आपके सामने में एक ऑप्शन आ जाएगा नीचे। जैसे कि यहाँ पर हमने डाल दिया दो दशमलव जीरो यानी कि दो क्विंटल हमें बेचना है। तो यहाँ पर देखिए आ चुका है कुछ इस प्रकार से ऑप्शन। तो यहाँ पर कंफर्म के लिए पूछा जा रहा है, जो भी हमने टोकन में जो है डाला है कि हमें इतना बेचना है इस दिनांक में। तो यहाँ पर देखिए दो दशमलव इस प्रकार से शो होगा जितना आप कुंटल बेच सकते हैं उस दिनांक को। उसके बाद यहाँ पर हाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप हाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक जो है टोकन जनरेट हो जाएगा और टोकन जनरेट हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए टोकन तुम्हारे हाथ वाला जो है एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो सफलतापूर्वक आपका टोकन जनरेट कर दिया गया है, ऐसा करके ये जो है संदेश आ चुका है। यहाँ पर हमारा जो है टोकन वगैरह जो भी नंबर है वो सब यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर ओके पर हमें क्लिक करना है, जो कि यहाँ पर लिखा है ओके, ठीक है। तो जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो है यहाँ पर पूरा काम हो जाएगा, टोकन जनरेट हो जाएगा। तो जैसे टोकन जनरेट होगा आपको मेन मेनू में आना है, यहाँ पर टोकन की जानकारी पर क्लिक करना है। टोकन की जानकारी पर क्लिक करेंगे तो जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे जो है टोकन के बारे में पूरा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर टोकन की जानकारी पर क्लिक करना है और जैसे ही टोकन की जानकारी पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो है टोकन का पूरा विवरण आपको दिखाई दे रहा है, जहाँ पर टोकन की कितना हमें बेचना है, हमारा पावती कैसे डाउनलोड करेंगे वो यहाँ पर दिया है। जैसे आप पावती देखे पर क्लिक करेंगे या डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक पावती डाउनलोड हो जाएगा। इस पावती को आपको कहीं पर कंप्यूटर शॉप में जाकर डाउनलोड करा लेना है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने छोटे भाई को सपोर्ट कर देना और कोई क्वेश्चन हो किसान भाई हो तो कमेंट बॉक्स में बोल देना।